जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel army achievers academy में। दोस्तों आज जो है आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ भर्ती के डॉक्यूमेंट्स और उनके फॉर्मेट, कौन-कौन से फॉर्मेट लगते हैं, स्पॉन्सर का फॉर्मेट, प्री वेरिफिकेशन फॉर्मेट और भी अलग-अलग फैमिली डिटेल, फोटो वगैरह जो भी कंसेंट फॉर्मेट है। दोस्तों सारा डिटेल आपको फॉर्मेट के साथ में दिखाऊंगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा, थोड़ा सा लंबा हो सकता है, मगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए ताकि आपको मिलते रहें रैली भर्ती के नोटिफिकेशन और अपडेट सबसे पहले। और दोस्तों एक बात की इस वीडियो पे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं जिनके मैं रिप्लाई नहीं दे पा रहा हूं, तो दोस्तों मैंने एक नया चैनल खोला हुआ है ओनली आर्मी सपोर्ट, आप उस पर जाके कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पे आपका रिप्लाई पक्का दिया जाएगा। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे वही लोग जाएंगे जिनको जेन्युइन प्रॉब्लम होगी, वो पक्का वहाँ जाएंगे और उसमें कमेंट करेंगे और उनको रिप्लाई भी मिलने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, आपको दिखाते हैं सारे डॉक्यूमेंट के साथ में उनके फॉर्मेट भी। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि प्री वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट और इसी तरह से यहाँ पे और भी बहुत सारे फॉर्मेट है जो आपको देखने को मिलेंगे, मगर आपको स्टार्टिंग से ले चलते हैं दोस्तों यहाँ पे डॉक्यूमेंट की लिस्ट के साथ में। आप देख पा रहे हैं document required for recruitment rally in original plus two attested copy. जी हाँ दोस्तों, आप ये रिक्रूटमेंट रैली के दौरान ये डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं ओरिजिनल के साथ में दो अटेस्टेड फोटोकॉपी। इसमें आप देख पा रहे हैं S S L C, matric, tenth, tenth plus two यानी बारहवीं पास की मार्कशीट आपको लेके जानी है, साथ में आपने अटेस्टेड भी करवा के लेके जाना है फोटोकॉपियों को। दोस्तों इसके बाद रिलेशन सर्टिफिकेट, इसमें आप देख पा रहे होंगे कि ये जो कंसर्न रिकॉर्ड ऑफिस से बनता है आपका रिलेशन सर्टिफिकेट, अगर आपके पिताजी या भाई आर्मी में है तब ये रिलेशन सर्टिफिकेट वहाँ से बनाया जाता है। प्रियोरिटी वन, प्रियोरिटी टू, दोस्तों ये एक प्रियोरिटी होती है कि रिलेशन के बेसिस पे आपको किस तरह से वहाँ पे लिया जाएगा, इस तरह से प्रियोरिटी वन और प्रियोरिटी टू वहाँ पे दी जाती है। इसके बाद तीसरे नंबर पे दोस्तों रेसिडेंस और नेटिव सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट जो कि आपका मूल निवासी होता है। दोस्तों सारे फॉर्मेट आपको देखने को मिलेंगे इस वीडियो में नीचे, ठीक है। आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए वरना आपकी जानकारी अधूरी रह सकती है। इसके बाद ओरिजिनल डिस्चार्ज बुक, अगर दोस्तों आप एक सर्विसमैन के बेटे हैं तो आपके वहाँ पे ओरिजिनल डिस्चार्ज बुक होगी जिसमें आपका नाम, एड्रेस सब कुछ लिखा होगा, तो वो आपको लेके जानी है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट दोस्तों आपके विलेज के सरपंच, लोकल पुलिस स्टेशन से बना हुआ छः महीने के अंदर वाला आपको लेके जाना है, फॉर्मेट भी दिखाया जाएगा आपको। इसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि आपकी जाति का प्रमाण पत्र जो कि दोस्तों तहसीलदार, एसडीएम के द्वारा लिख के लेके जाना है, वो लोग साइन करते हैं। फैमिली फ़ोटो दोस्तों यहाँ फैमिली फ़ोटो लेके जाना है, उसका भी फॉर्मेट मैं आपको दिखाऊंगा, वो भी विलेज सरपंच के द्वारा स्टाम्प लगा हुआ होगा और वो भी छः महीने के अंदर वाला होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों एफिडेविट लेके जाना है। एफिडेविट में आपका caste, sub caste, religion, marital status, postal address सब कुछ उसमें क्रिमिनल केस है कि नहीं है, कॉन्सेंट का सर्टिफिकेट कैसा होता है, वो एफिडेविट में सारा लिखा हुआ होता है, वो आपको लेके जाना है। फॉर्मेट दिखाता हूँ। एनसीसी सर्टिफिकेट दोस्तों अगर आपने एनसीसी या स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट किया है किसी भी लेवल में तो आपको लेके जाना है। एनसीसी का ए बी सी सर्टिफिकेट होगा या फिर स्पोर्ट्स का आपका डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, नेशनल, इंटरनेशनल का सर्टिफिकेट होगा, आपको बोनस मार्क्स दिए जाते हैं, आपको साथ में लेके जाना है। इसके बाद में आईडी प्रूफ के तौर पे दोस्तों, आईडी प्रूफ के तौर पे आपको ले जाना है Aadhaar, PAN card, driving licence, इस टाइप से लेके जाना। इसके बाद आपको सिंगल पासपोर्ट साइज़ की जो फोटोकॉपी लेके जाना है बीस, ठीक है। इसके बाद में अगर आप सिख पर्सन है तो फोटोग्राफ विदाउट पगड़ी आपको खिंचवाना रहेगा।
फॉर्मेट पे ले चलते हैं दोस्तों, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे प्री वेरिफिकेशन फॉर्मेट। इसका मतलब होता है दोस्तों यहाँ पे इसमें लिखा हुआ होता है, आपको यहाँ पे फिल करना है, इट इज़ सर्टिफाइड that आपका नाम, सन ऑफ पिताजी का नाम, विलेज, पोस्ट ऑफिस, तहसील, सारा डिस्ट्रिक्ट वगैरह इसमें भरना है। और इसमें लिखना, लिखा हुआ रहता है कि आप जो है किसी भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के सदस्य नहीं हैं और आपने कभी भी कस्टडी, जेल में कोई कस्टडी नहीं काटी, आपके प्रति कोई भी क्रिमिनल या जुडिशियल केस नहीं है, तो दोस्तों उसके लिए होता है ये। और लोकल पुलिस इसको, पुलिस अथॉरिटी यहाँ पे साइन करके उसका राउंड स्टाम्प यहाँ पे लगाएगी और साइन करके आपको देगी, तो ये आपका हो जाएगा प्री वेरिफिकेशन। इसके बाद दोस्तों अनमेरिड सर्टिफिकेट, वो कैसे बनाना है, सेम फॉर्मेट रहेगा, आपको यहाँ पे एक फ़ोटो लगाना है, फोटो के ऊपर राउंड सील लगाएगा, राउंड सील कौन लगाएगा, सरपंच। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपका नाम, सन ऑफ पिताजी का नाम और आपका नीचे परमानेंट एड्रेस, पिन कोड सब वगैरह डाल देना है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे डालना है कि this is also I knew that I master, मतलब आपका नाम, पिताजी का नाम, very well he still unmarried, मतलब अभी तक उसकी शादी नहीं हुई है। फिर यहाँ पे उसके सरपंच के स्टाम्प और यहाँ पे साइन कर देंगे ताकि ये प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपके जो है लेफ्ट हैंड के थंब इंप्रेशन भी लगाए जाएंगे। ले चलते हैं फैमिली डिटेल के ऊपर। दोस्तों बहुत सारे लड़कों को फैमिली डिटेल में डाउट होता है कि आपको किस तरह के फोटो लगाना है, तो मैं बता देता हूँ। इसमें यहाँ पे आप देख पा रहे हो दोस्तों particular of family member, master मतलब आपका नाम और सन ऑफ पिताजी का नाम, ठीक है। इसके बाद में ग्रुप फैमिली फोटो किस तरह का होना चाहिए, वो होना चाहिए दोस्तों छः बाई चार का, ठीक है, छः बाई चार का होना चाहिए। इसके बाद में सर, अगर सर्विंग पर्सनल है तो वो यूनिफॉर्म में रहेंगे फोटो के साथ में, ठीक है। Photo should be computer generated mix और signature of sarpanch will be official seal, ठीक है। ये जो फोटो रहेगा दोस्तों, ये अलग अलग फ़ोटो का बना के एक फ़ोटो नहीं होना चाहिए, ये एक ही साथ फ़ोटो खींच के बनना होना चाहिए और इसमें सरपंच का सील लगेगा यहाँ राउंड स्टाम्प के साथ में। इसके बाद में जिन जिन के रिलेशन है, जैसे आपके पिता भाई जो भी है उनके नाम, रिलेशन आएगा यहाँ पे, इसके बाद नाम आएगा, उनकी डेट ऑफ बर्थ आएगी और उनका आधार कार्ड नंबर यहाँ पे आएंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे साइन कर देना है, विलेज सरपंच यहाँ पे साइन और स्टाम्प कर देगा, उसका राउंड स्टाम्प यहाँ पे आएगा। और ये affidavit showing date of birth and name about family member issue by notary, आपको एक एफिडेविट भी बनवाना है जिसमें ये नंबर डेट ऑफ बर्थ और उसमें जो डेट ऑफ बर्थ है सेम होनी चाहिए। अब एफिडेविट कैसा होता है दोस्तों देख लीजिए। एफिडेविट यहाँ पे बनाया जाता है, affidavit specimen should be ten रुपये के जुडिशियल स्टाम्प पेपर के ऊपर बनाना है, दस रुपये के स्टाम्प पेपर। और दोस्तों यहाँ पे जो है brother son brother in army, मतलब ये उनके लिए है जिनके पिताजी या भाई आर्मी में है, तो उनका यहाँ पे आएगा नंबर, रैंक, नेम, आर्म्स कौन सी उसमें नौकरी करते हैं, सन ऑफ पिताजी का नाम, उसके बाद हाउस नंबर, विलेज, पोस्ट, सारा एड्रेस यहाँ पे आ जाएगा, रिलीजन कौन सा है वो धर्म आ जाएगा यहाँ पे। दोस्तों इसके बाद में रिलेशन सर्टिफिकेट आपने यहाँ पे लगाया हुआ है, उसके बारे में बोल रहे हैं कि relation certificate issued by record office. इसके बाद दोस्तों यहाँ पे उसका जो है आरबी, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि basis of relation certificate issue by, वहाँ पे रिकॉर्ड का नाम लिख देना है। इसके बाद में दोस्तों ये सारा हो जाएगा। इसके बाद सन ऑफ स्पॉन्सर आपके पिताजी यहाँ पे साइन कर देंगे। इस तरह से ये बन जाएगा आपका एक एफिडेविट फॉर रिलेशन सर्टिफिकेट के लिए एफिडेविट बनता है वो यहाँ से बन जाएगा। इसके बाद दोस्तों एक एफिडेविट बनवाना है दस रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर, जिसमें आपका स्पेलिंग वेरिएशन, आपके अगर आपके किसी भी उसमें स्पेलिंग का वेरिएशन है, जिसमें आपके पिताजी माताजी या वेरिएशन है डेट ऑफ बर्थ में एक साल के अंदर वाला, तो आपको इस तरह का एक सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है जो कि एफिडेविट के नाम से जाना जाता है। आप यहाँ पे लिखना है आई मतलब आपका नाम, सन ऑफ ब्रदर ऑफ, उनका फिर रैंक नेम, विलेज पोस्ट जहाँ के भी रहने वाले हैं, स्टेट, यहाँ पे उनमें भर दिया जाएगा सारा डिटेल। दोस्तों यहाँ पे आप इसको पढ़ लीजिएगा और इसमें रिकॉर्डेड एज और इसके बाद my father, जो भी आपका नेम चेंज हुआ है, जैसे कि पिताजी का नाम कुछ होगा, इसमें डॉक्यूमेंट में कुछ होगा, तो वो सारे नाम चेंज इसके साथ भरना है, उनकी डेट ऑफ बर्थ लिखना है और करेक्ट नेम क्या लिखना है वो यहाँ पे लिख देना है जो करेक्ट करना है आपको। इसके बाद में आपके डेट ऑफ बर्थ जो भी दसवीं की बारहवीं के मार्कशीट में है वो यहाँ पे लिख देना है ओरिजिनल। इसके बाद दोस्तों passport size photo of candidate, यहाँ पे आपका फोटो आ जाएगा पासपोर्ट साइज़ का, कैंडिडेट के यहाँ पे साइन हो जाएंगे। इस तरह से ये राउंड स्टाम्प भी लगा दिया जाएगा एसडीएम और यहाँ पे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट या फिर एसडीएम के द्वारा वो हस्ताक्षरित कर दिया जाएगा। इसके बाद ले चलते हैं दोस्तों आपको एक और एफिडेविट है जो कि स्टाम्प पेपर दस रुपये के ऊपर बनाना है, जिसमें आपका पर्सनल डिटेल रहेगा। यहाँ पे आपका नाम, पिताजी का नाम, माता का नाम, प्लेस ऑफ बर्थ और रेसिडेंशियल एड्रेस आपका यहाँ पे पूरा फिल कर देना है। इसमें सब लिखा हुआ है कि आपकी कास्ट क्या है, सब कास्ट क्या है, रिलीजन यानी धर्म क्या है, ये सारा लिख के आपको फिर एक पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो लगाना है, राउंड स्टाम्प लगाएगा कैंडिडेट का और यहाँ पे साइन करने के बाद में दोस्तों उसको फिर एसडीएम और तहसीलदार यहाँ पे राउंड स्टाम्प लगा के उस पर साइन कर देंगे। ठीक है, आगे ले चलते हैं दोस्तों, एक और एफिडेविट है जो भी दस रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर बनना है और ये प्रूव करने वाला है कि आपकी एज साढ़े सत्रह से अट्ठारह साल के बीच में है। फिर यहाँ पे आपका नाम आएगा और आपका पोस्ट एड्रेस, तहसील वगैरह लिख के माई सन नेम, आपके आपका नाम 18 साल से कम है और उसकी डेट ऑफ बर्थ ये है, आपके पिताजी इसको वेरीफाई करेंगे। इसके बाद में दोस्तों फिर एक पासपोर्ट साइज़ का फोटोकॉपी लगाना है और स्पॉन्सर यानी कि आपके पिताजी हैं वो यहाँ पे साइन करेंगे। दोस्तों यही एक स्पॉन्सरशिप सर्टिफिकेट का काम करेगा, मतलब वो स्पॉन्सर कर रहे हैं कि मेरा बेटा जो है यहाँ पे 18 साल से कम है। स्पॉन्सरशिप सर्टिफिकेट ये नहीं है, स्पॉन्सरशिप सर्टिफिकेट कैसा होता है वो मैं आपको बताता हूँ। ये तो एफिडेविट है। एफिडेविट दोस्तों रिलेशन सर्टिफिकेट के लिए भी बनाना पड़ेगा आपको, जिसमें कि आपका जॉइंट फोटोग्राफ लगेगा आपके पिता या भाई के साथ में जो फौज में है। इसके बाद में वो उनके army number, rank, name, unit लिखेंगे। इसके बाद में पिताजी का नाम यहाँ पे लिखना है, इन केस ऑफ ब्रदर तो ब्रदर का नाम लिखना है। फिर डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आ जाएगा और आप इशू डेट कब इशू हुआ था रिलेशन सर्टिफिकेट और मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट का नंबर, इशू बाय कौन से बोर्ड के द्वारा इशू हुआ है, वो सारा डिटेल भरने के बाद में दोस्तों फिर यहाँ पे आपके पिताजी या फिर भाई इसमें साइन कर देंगे और फिर उसको भी आपको नोटरी करवा लेनी है, एसडीएम से इसको साइन करवा लेना है। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि एफिडेविट फॉर दस रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर, वो भी डोमिसाइल नेटिविटी, मतलब आपका जो जाति जाति प्रमाण पत्र है उसके बेसिस पे आप कहाँ के रहने वाले हो ये प्रूफ करेगा, जिसमें आपका नाम, सन ऑफ, पासपोर्ट साइज़ का फोटो, कास्ट, सब कास्ट, रिलीजन और परमानेंट एड्रेस, पोस्टल एड्रेस, ये सब लिखने के बाद में यहाँ पे आपको लिखना है कि आप पाँच पिछले पाँच साल से कहाँ रह रहे हो।
पिछले पाँच साल से जहाँ भी रह रहे हो वो पूरा डिटेल इसमें लिख देना है, जगह जगह का नाम लिख देना है। और यहाँ पे I am married unmarried है कि नहीं है वो इसमें लिखना है। इसके बाद में फॉलोइंग केसेस, आपका कोई इसमें केस तो इन्वॉल्व तो नहीं हुआ, आप किसी एफआईआर तो दर्ज नहीं है आपके यहाँ पे। कॉन्सेंट सर्टिफिकेट भी इसमें इंक्लूड हो जाएगा दोस्तों। कॉन्सेंट का मतलब है आपकी एज जो है अठारह से कम है तो आपके पिताजी साइन करेंगे, ज़्यादा है तो आप खुद साइन कर सकते हैं। और इसमें कॉन्सेंट का मतलब होता है कि रैली भर्ती के दौरान आपको अगर कोई चोट लगती है तो आर्मी जिम्मेदार नहीं होती, इसलिए कॉन्सेंट सर्टिफिकेट भरवाया जाता है। आप आगे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे attending recruitment rally basis on nativity certificate, आप जिस भी नेटिविटी सर्टिफिकेट के बेसिस पर रैली देख रहे हैं उसके number, date of issue, validity और ये सारा डेट इसमें लिख देना है। दोस्तों ये सारी चीज़ें हाथ से फिल करना है, किसी कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये फॉर्मेट का आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आप जो रैली देखने जा रहे हैं उसकी जगह का नाम, उस एआरओ का नाम और मंथ, ईयर, कैटेगरी किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं और नेटिविटी डोमिसाइल सर्टिफिकेट के हिसाब से आपका एड्रेस और आपका साइन यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद में आपको सिग्नेचर ऑफ नोटरी भी करवा लेना है कहीं से। आगे ले चलते हैं दोस्तों आपको।